फिरोजबाद में अबू हुरेरा गल्स कॉलेज में भाच्पा सदर विधायक मनीश असीजा ने चात्राओं को स्मार्ट फोन वित्रित करते हुए कहा कि प्रदेश के मुखे मंत्री योग्या दित्तिनाथ जैसा इमानदार नहीं देखा है उन्होंने कहा कि योगी जी के उच्च सोच के कारण ही जनता के पैसे का सदुपियोग करके स्मार्ट फोन दिये जा रही है जिससे उत्रप्रदेश में अध्यनरत युवाओं को तकनीकी रूप से मजबूत किया जा रहा है उन्होंने चात्राओं से मोबाइल का सदुपियोग करके उच्च सिक्षा प्राप्त करने की बात कही इस अवसर पर 77 मुस्लिम चात्राओं को सरकार की योड़ से स्मार्ट फोन मिलने से उनके चहरों पर खुशी नजर आई चात्राओं ने मोदी और योगी सरकार की तारीफ की ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के बच्चे बच्चेव को है और जो प्रावधिक शिक्षा है उच्षा के अंतर इसाती है इनके बच्चों को टेबलेट और स्मार्ट फोन इसका बितरन हो रहा है लगवाग दो करोड से उपर स्मार्ट फोन और टेबलेट बटे जाने है और ये मारी योगी जी के ही जो उनका बोलने का सदन में हमेशा वक्त अभी होता है जनता की गाड़ी कमाई है जो बचार का जनता की चल्ड़ों में अर्पित हो रही है अज हमारे हैं ये सरकार की जो योजना चल रही है ग्रिजवेशन और पोस्ट करने वाले बच्चों पे लिए स्मार्ट फोन और टेबलेट वगरा की तो उसी सम्मन में आज हमारे हैं स्मार्ट फोन बच्ची ये कि अज़ वह थे किया है और उन्होंने भी विस्तार से कहा और भी वक्ताओं ने बताया कि स्मार्ट फोन का इस्तेमाल आव अपनी छिक्षा को बढ़ावा देने के लिए और आई टी सेक्टर में आ करके और बहुत सी लाइबरिरी से बहुत सी इन्वेस्टी से जोड़ करके अपनी छिक्षा पर ध्यान दें और उसको बढ़ाने की कोशिश करें जो योगी जी हमारे मुख्यमंत्री है उन्हों ने हमें इस डिजिटल वर्ड को और गट के तहए हैं जिस्से हमें आगे बढ़ने के लिए काफी जादा पढ़ाई में हमें काफी मदद मिलेगी इस जमाने में हमारे लिए फूड घाना कपड़े और मकान जरूरी होता है रहन तो मैं बहुत जादा थन्यवाद कहना चाहती हूं, माननी मोधी जी को और योगी जी को कि उन्होंने बच्चों की पढ़ाई को आसान बनाने के लिए इस डिजिटल वर्ल्ड में स्मार्ट फोन का वित्रल किया।